क्या आपको पता है पूरे दुनिया में सिर्फ 7.4 परसेंट electricity one turbine की हेल्प से जनरेट किया जाता है और इंडिया में 8.4 परसेंट electricity जनरेट होता है। क्या आपको दिमाग में कभी ये क्वेश्चन है कि ये वन turbine ऑलवेज इतना स्लोली क्यों घूमता है? आंधी आए, तूफान आए, कुछ भी आ जाए, लेकिन इसका स्पीड कभी बढ़ता क्यों नहीं? ये कॉन्स्टेंटली एक ही स्पीड में कैसे घूमता है? और जिस डायरेक्शन से हवा आती है ये ऑटोमेटिकली उस डायरेक्शन में कैसे घूम जाता है? तो इस वीडियो में हम सब कुछ समझेंगे। देखो, इसका जो ब्लेड्स होता है ना, ये बहुत लंबा होता है, बहुत लंबा, वो 131 फीट से लेकर 230 फीट तक होता है, इतना बड़ा होता है इसका ब्लेड। और ये जो टावर है ना, ये टावर वाला जो पोर्शन है, इसका हाइट होता है लगभग 262 फीट से लेकर 393 फीट तक इसका जो टावर वाला पोर्शन है ये होता है, मतलब इसका हाइट होता है इतना। लेकिन ये जो टावर वाला पोर्शन ये सॉलिड नहीं होता है, क्योंकि जो ये वन turbine बनाया जाता है ये कहीं और बनाया जाता है और फिर ट्रांसपोर्ट की हेल्प से यहाँ पर लाकर सेट कर दिया जाता है। इसीलिए इसको छोटे-छोटे हिस्से में बनाया जाता है और बनाकर एक साथ जोड़कर इसका टावर बनाया जाता है। लेकिन ये अंदर से खोखला होता है। क्यों खोखला होता है? क्योंकि इसके अंदर से केबल लाना पड़ेगा। अगर कभी मेंटेनेंस की ज़रूरत होती है तो क्या होता है, इसके अंदर से इजीली कोई भी इंसान जाकर इसको मेंटेन कर सके, इसलिए इसके अंदर खोखला रखा जाता है। wind turbine का जो नॉर्मल स्पीड होता है वो स्पीड होता है 10 आरपीएम से लेकर 20 आरपीएम के बीच में, यही है इसका स्पीड। पहले तो ये इतना बड़ा हो गया, ठीक है, और इतना हाइट में अगर ज़्यादा तेज़ी में घूमेगा तो क्या होगा, तो इसका टूटने का चांस बढ़ जाएगा, इसीलिए इसको कम स्पीड में घुमाया जाता है। कैसे होता है सब हम आगे देखेंगे। अभी हम समझते हैं कि ये ऑटोमेटिकली कैसे, जिस तरफ से हवा आता है कैसे ये ऑटोमेटिकली उसी डायरेक्शन में कैसे ये घूम जाता है। इसके पीछे लगा रहता है एनीमोमीटर। ये क्या करता है कि कौन सी डायरेक्शन से हवा आ रही है उसको सेंस करता है, एंड सेंस करके इसका जो यो मैकेनिज्म होता है इसको क्या करता है, रोटेट कर देता है ऑटोमेटिकली। ये क्या होता है कि जिस डायरेक्शन से हवा आती है उसी डायरेक्शन में ये ऑटोमेटिकली घूम जाता है। तो ये तो कंप्लीट हो गया कि कैसे ये ऑटोमेटिकली घूम जाता है, ठीक है। एमिनोमीटर की हेल्प से ये हवा को सेंस करता है एंड ये ऑटोमेटिकली हवा की डायरेक्शन में घूम जाता है, ठीक है। अब समझते हैं कि ये कांस्टेंट स्पीड में ही कैसे घूमता है, जितना तेजी से हवा आ रहा है कि उसी स्पीड में घूम रहा है, कम हवा आ रहा है फिर भी उसी स्पीड से घूम रहा है, कैसे हो रहा है। देखो इसके अंदर एक ब्रेकिंग सिस्टम लगा होता है। ब्रेकिंग सिस्टम हम बाद में समझेंगे, उससे पहले हम इसका जो ब्लेड्स होता है ब्लेड को थोड़ा समझ लेते हैं। इसका जो ब्लेड्स होता है ना, ये ब्लेड कुछ एंगल तक घूम सकता है। अभी यहाँ पर जो ब्लेड्स है, मान लो ये 60 डिग्री एंगल पे रोटेट हुआ है, तो जो एयर है वो हवा आकर स्ट्राइक करेगा ब्लेड में, ब्लेड में जैसे ही स्ट्राइक करेगा ब्लेड घूमना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर हम इसको जो एंगल है इस एंगल को थोड़ा सा रोटेट करेंगे 60 से लेकर मान लो अभी हम इसको 75 डिग्री में अभी हम रोटेट कर दिया है, तो क्या होगा, जो हवा है वो ज़्यादा टकराएगा इस ब्लेड के ऊपर। अगर ज़्यादा टकराएगा तो क्या होगा, इसको ज़्यादा पुश मिलेगा। अगर ज़्यादा पुश मिलेगा तो क्या होगा, ये तेज़ी से घूमेगा। अब हम क्या करेंगे, इसको और रोटेट करके बिल्कुल 90 डिग्री पे कर देंगे, तो क्या होगा, और ज़्यादा पुश मिलेगा, क्योंकि ये क्या करेगा, इस हवा को रोकने की कोशिश करेगा। अगर हवा को रोकने की कोशिश करेगा तो क्या होगा, हवा इसके ऊपर एक दबाव डालेगा, उसके कारण ये इसके ऊपर एक प्रेशर लगेगा, जिसके कारण ये और तेज़ी से घूमेगा, ठीक है। अगर हम इसको बिल्कुल ज़ीरो डिग्री पे कर देंगे तो क्या होगा, इसके ऊपर हवा का दबाव बिल्कुल नहीं लगेगा, बहुत ही कम लगेगा। तो क्या होगा, ये धीरे धीरे घूमेगा। इसकी हेल्प से हम इसको स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं और एक तरीके से इसका स्पीड को हम कंट्रोल कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पर जो nacelle है, इसके इसे कहते हैं nacelle. इस nacelle के अंदर मैकेनिज्म रहता है, एक गियर बॉक्स रहता है, एक ब्रेकिंग सिस्टम रहता है और एक ऑल्टरनेटर रहता है। अगर हवा की वजह से अगर ये बहुत तेज़ी से घूमना स्टार्ट कर देता है तो क्या होता है, यहाँ पर एक ब्रेकिंग सिस्टम लगाया जाता है। इस ब्रेकिंग सिस्टम, ये ब्रेकिंग सिस्टम ऑटोमेटिकली क्या करता है, इसका जो स्पीड है, जैसे साइकिल में ब्रेक होता है, बाइक में ब्रेक होता है, वैसे इसके अंदर ब्रेकिंग सिस्टम लगा रहता है। ये ब्रेकिंग सिस्टम क्या करता है, इसका जो स्पीड है इसे एडजस्ट करते हैं, मतलब जितना स्पीड चाहिए उतना स्पीड में ला देता है, ठीक है। यहाँ पर जो गियर बॉक्स है, ये गियर बॉक्स है मेन चीज, इसका मेन चीज है ये गियर बॉक्स। अगर ये गियर बॉक्स अगर हटा दोगे तो भाई आप बिजली जनरेट नहीं कर पाओगे। यहाँ पर जो गियर बॉक्स है, ये गियर बॉक्स क्या करता है कि जो स्पीड है उसे बहुत ज्यादा स्पीड में कन्वर्ट कर देता है। इसके अंदर बहुत सारे गियर्स लगा है, ये one is to ninety gears पे सेट है। मतलब देखो यहाँ पर एक सामने एक शाफ्ट दिख रहा है, पीछे एक शाफ्ट दिख रहा है। ये जो सामने वाला शाफ्ट है ये डायरेक्ट ब्लेड से कनेक्ट है। अब जैसे ही जो turbine का जो ब्लेड जैसे ही घूमेगा ये शाफ्ट घूमेगा। अब ये वन इस टू नाइन्टी पे सेट है, मतलब अगर सामने वाला शाफ्ट एक रोटेशन कंप्लीट करेगा तो पीछे वाला जो शाफ्ट है ये नाइन्टी रोटेशन कंप्लीट करेगा। और अभी जो मॉडर्न turbine निकला है उस turbine में वन इस टू हंड्रेड का रेशियो है। मतलब अगर सामने वाला शाफ्ट एक रोटेशन कंप्लीट करेगा तो पीछे वाला जो शाफ्ट है वो हंड्रेड रोटेशन कंप्लीट करेगा। अब ये जो पीछे वाला जो शाफ्ट है डायरेक्ट कनेक्ट रहता है ऑल्टरनेटर। अब जैसे ही ये घूमता है तो ऑल्टरनेटर के अंदर आपको पता है ऑल्टरनेटर कैसे काम करता है, उसका ऑल्टरनेटर का वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, आप जाकर वो वीडियो आप इजीली देख सकते हो और ऑल्टरनेटर को समझ सकते हो। तो यहाँ पर ऑल्टरनेटर लगा है, जैसे ही ऑल्टरनेटर घूमेगा इसके अंदर से एक बिजली जनरेट होगा, उस बिजली को लाकर हम डायरेक्ट ट्रांसफार्मर में लाएंगे। ट्रांसफार्मर क्या करेगा, उसे स्टेप अप करके आगे भेज देगा। तो भाई ये तो पीछे वाला पार्ट है, लेकिन जो कंस्ट्रक्शन है इसका जो ब्लेड, वो ब्लेड टेन से लेकर ट्वेंटी आरपीएम पे घूमता है। अगर सामने वाला शाफ्ट मान लो टेन आरपीएम पे अगर घूमेगा, पीछे वाला जो शाफ्ट 900 आरपीएम पे घूमेगा। यही है इसका वर्किंग प्रिंसिपल। ऐसे ही वन turbine काम करता है। इसका जो बेसिक जो प्रिंसिपल आपको मैंने बता दिया, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप टॉपिक को इजीली समझ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर करना। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो आगे बनाता रहूँगा। नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लेना, क्योंकि मैं जैसे ही नया वीडियो डालूंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा।